नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं NanKhatai. NanKhatai तो खाने में बिस्किट जैसा लगता है और ये बच्चे बहुत पसंद करते हैं। NanKhatai तो चाय के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आज हम NanKhatai बिना कुकर, बिना ओवन के बनाएंगे। इसे बनाने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, ये बहुत जल्दी से बन जाते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं NanKhatai बनाना। NanKhatai बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप Maida लिया है। तो हम सबसे पहले एक बड़े बाउल में डाल देते हैं तीन बड़े चम्मच Desi Ghee. यह वज़न में लगभग पचास ग्राम है। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप Sugar Powder. चीनी और घी को हम मिक्स कर लेते हैं। इसे हम तब तक मिक्स करेंगे जब तक चीनी और घी मिलकर गाढ़े न हो जाएं, यानी कि हमें इसको मिलाकर क्रीम जैसा बनाना है। अब इसमें डालेंगे एक कप Maida, दो बड़े चम्मच बेसन, एक छोटी चम्मच Baking Powder. अब सारे चीज़ों को हम घी और चीनी में अच्छे से मिला लेते हैं। अभी ये बहुत सूखे लग रहे हैं, इसमें हम दो चम्मच घी और डालेंगे क्योंकि हमें इसका डो तैयार करना है। आप चाहें तो घी के बजाय तेल भी ले सकते हैं। अब इसको हम हाथ से मिलाते हुए इसका डो तैयार करेंगे। हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, हमने जो इसमें घी डाला है उसी से हम डो बनाएंगे। अगर ये ज़्यादा सूखे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा दूध डालकर इसका डो तैयार कर सकते हैं। सारे चीज़ों को हमने अच्छे से मिलाकर इसका डो तैयार कर लिया है। इस तरीके से हमारे डो बने हैं। NanKhatai के लिए हमने इस तरीके का थाली लिया है। इसके ऊपर से हम थोड़ा सा घी लगा देते हैं। आप चाहें तो थाली के बजाय स्टील का प्लेट भी ले सकते हैं। अगर आप कढ़ाई में बना रहे हैं या फिर कुकर में बना रहे हैं तो उसी हिसाब से प्लेट या थाली लें, जिससे वो कुकर या कढ़ाई के अंदर आसानी से बैठ जाएं। अब इसका हम छोटा-छोटा लोई बनाकर पेड़े जैसा बना लेते हैं। लोई को हम दोनों हाथ से चिकना करते हुए गोल करेंगे और उसके बाद हम इसको हल्के हाथ से चिपटा कर लेते हैं। इस तरीके से हम सारे NanKhatai बनाकर थाली में लगाएंगे। इसको हम दूर दूर रखेंगे क्योंकि ये पकने के बाद फूल जाते हैं और हल्के बड़े भी हो जाते हैं।
यहाँ पर हमने थोड़े से कटे हुए बादाम लिया है। अब सारे NanKhatai के ऊपर एक एक टुकड़े बादाम लगा देते हैं। आप चाहें तो बादाम के साथ साथ काजू और पिस्ता भी लगा सकते हैं। इससे NanKhatai खाने में और भी अच्छे लगते हैं। यहाँ पर हमने एक एक करके सारे NanKhatai बना लिए हैं। अब इसे हम बेक करेंगे। हम NanKhatai को इस पतीले में पकाएंगे। गैस को हमने ऑन कर दिया है। अब पतीले में डाल देते हैं 300 ग्राम नमक। नमक का कलर हल्का ब्राउन है क्योंकि इसका इस्तेमाल हमने कई बार किया है। आप एक बार नमक लेकर कई बार इस्तेमाल कर सकते हैं। नमक को हम पतीले में डाल देते हैं और चम्मच से फैला देते हैं। इसका उपयोग होने के बाद जब ये ठंडे हो जाएं तो किसी डिब्बे में रख दें। यह नमक ख़राब नहीं होते हैं। इसी के अंदर हम एक स्टैंड को रख देते हैं। अब पतीले को हम ढक देते हैं जिससे पतीले पूरी तरह से गर्म हो जाएं। तब इसके बाद हम इसमें NanKhatai रखेंगे। ढक्कन का होल हमने बंद कर दिया है जिसे जिससे नमक जल्दी से गर्म हो जाए। नमक सहित पतीला पूरी तरह से गर्म हो गया है। अब स्टैंड के ऊपर हम NanKhatai को रख देते हैं और इसे हम ढककर 10 से 12 मिनट तक बेक करेंगे। गैस को हम मीडियम में रखेंगे। लगभग 12 मिनट के बाद हम ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। यह NanKhatai पूरी तरह से पक चुके हैं। इसका कलर भी चेंज हो गया है और फूल कर थोड़े बड़े हो गए हैं। अब इसे हम निकाल कर रख देते हैं ठंडा होने के लिए और उसी तरीके से हम बाकी के NanKhatai बेक कर लेते हैं। इसको भी हम 10 से 12 मिनट तक मीडियम आंच पर बेक करेंगे। 12 मिनट के बाद ये वाले NanKhatai भी हमारे अच्छे से पक गए हैं। इसे भी निकाल कर बाहर रख देते हैं ठंडा होने के लिए और गैस को हम बंद कर देते हैं। जब ये पूरी तरह से ठंडे हो जाएंगे तभी हम NanKhatai थाली से बाहर निकालेंगे। यह NanKhatai हमारे पूरी तरह से ठंडे हो गए हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल कर आपको दिखाते हैं। अब आप देख सकते हैं NanKhatai हमारे पूरी तरह से बनकर खाने के लिए तैयार हैं। यह दिखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। इसे एक बार बनाकर पूरे महीने भर खा सकते हैं। यह NanKhatai पूरे महीने भर ख़राब नहीं होते हैं। यह बिस्किट चाय के साथ खा सकते हैं या फिर वैसे भी खा सकते हैं। इसे बच्चे और बड़े सभी बहुत शौक से खाएंगे। आप इसे एक बार बनाकर किसी डिब्बे में रखकर काफ़ी समय तक खा सकते हैं।
अगर आज का वीडियो हमारा आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।